मैं प्रमोज महाजी अध्यक्ष मागंगा निसादरा शेवानियाद। आज हम नगर निगम में आयते हैं कुछ लाइसेंसी करण में गड़बड़ी। जो लाइसेंसी करण की गड़बड़ी की बात करने के लिए हम आयते हैं और यहाँ पर हमने पत्रग भी अपने अनुग्यपति अधिकारी जी को भी दिया है तो हम तो तैयार बैटे वह AND हमारे जाने में क्या क्या मीन क्या है एक दूकर नेकर रहने घ्रय कजिए हमलुत हमारे हिसाब से तो नाुब 11 क 뭐가 सट लेकिन इनका ओक्राने क्या क्या बोलता है तो रहन सी द GIS वाली ग्रीचिय। हमारे पास करीब 12-1300 लाइसेंस वाली है और हमने लगबग आज का मिला कि लगबग देड़ से पहुने 200 अपना नया नाव लाइसेंस का इनको आधार दिया हुआ है जो कि इनको करना है और उस पे ही मूल रूप से हम बात करने आए थे क्योंकि बार-बार यह कहा जाता है कि नाजायज नाओ गयर लाइसेंसी नाओ तो थो में लाइसेंस बनवाना चाहते है उसी पर हमने इंसे बात कि ए और हम चाहते है कि सभी जयायज जयायओ का लाइसे लोगा घैर। लोग मला तो हैं लेकिन उनको माजियाना का हक नहीं ऐसे लोग भी चोरी चमारी से लाइसेंस बनवा लिये हैं जो आज लडाई का मूल कारण बने बैटे हुए हैं इन सब चीजों पर हमारी चर्चा हुई कि किसी दरह से ऐसे लोगों को हम लोग यहां से निकाले जो गैर हैं तो इन सारी चीजों पर बैठक हुई और समभवत्वा यह सार्थक बैठक थी क्योंकि आगे एक बड़ा बैठक करके इस सारे चीजों का निवारण किया जाएगा ऐसा महापार जी ने भी हमसे कहा है कि आप बैठिये अपनी बाते करके आप हमारे पास आई है जो भी आ कृषि सामज को जहां तकसि ऑंजी क्रण में हमारा मामला है हम सारे माईजी भाई से जरूर हम से और भी कृषि एक Epic करण करवाएं क्योंकि यह Deal तोその मागंगा सुझ निकरते वी पहिपतर दूसरे तरफיפ म हम्हारा ना चाहिए करते हैं अच्छा इंजन को सबसे मच तुम्हारा भी सह है कि इंजन सही होना चाहिए आज के दिन में घाटों पर ढूंड ले तो सैकड़ों की संक्या में ऐसे इंजन फेके पड़े हैं जो लगने के अच्छे इंजन के संदर में भी बात किया और अच्छे इंजन की मांग की अच्छे इंजन जब यह देंगे हम पूरे बनारस के लोग को स्विकार करने को तयार बैटे हैं